So hey guys welcome back to the channel welcome back to another video and guys video का टाइटल थंबनेल और शुरू का क्लिप देख के आपको समझ में आ ही गया होगा कि वीडियो जो है किसके बारे में रहने वाली है। सो yes थोड़ा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हो गया अपने साथ। So after one and half years of ownership अपनी जो क्लासिक 350 reborn यानी कि अपनी जो डार्क नाइट है उसमें आ गई एक मेजर फॉल्ट सो बाइक जो है स्टार्ट नहीं हो रही और पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि जो बाइक जो है रनिंग कंडीशन में थी एंड ऑल्सो बाइक जो है चलते चलते बंद हुई है। So now the question is कि क्या royal enfield ने बाइक में से किक हटा के गलती कर दी? वेल पहले मैं बता दूं कि ये जो मेरा ओपिनियन नहीं है, ये लोगों का रिएक्शन है जो अभी आ रहा है, because ये जो इशू है ये मेरे साथ ही नहीं हुआ है, काफी लोग जो है ये फेस कर रहे हैं। एंड you know जब royal enfield धीरे धीरे बाइक से किक हटा रहा था, जब से बी एस सिक्स के बाद जब मतलब क्लासिक रिबॉर्न या क्लासिक नेक्स्ट जेन आई, तब लोग जो है खासकर कि royal enfield लवर जो है काफी नाराज थे इस बात से कि बाइक में से जो किक हटा दी गई है। वेल लोगों का ये मानना था कि जो किक है वो बाइक में एक रेट्रो टच देती है, एक ओल्ड स्कूल फील आती है जब बाइक में आप किक मारते हो तब। बट इसके अलावा भी लोगों का डर ये था कि अगर इन केस कभी बाइक स्टार्ट नहीं ली, लाइक अगर कभी बैटरी का इशू आ गया, कभी स्टार्टर का इशू आ गया, तब जो है इतने दिन हमें किक बचा लेता था। पर अभी के जितने भी इंजन आ रहे हैं royal enfield के, चाहे वो हंटर हो, मीटियर हो, नई वाली क्लासिक हो, तो उनमें जो है किक नहीं आ रहे हैं। पर royal enfield ने क्लेम किया था कि बाइक में जो किक की जरूरत नहीं है, बाइक किक के बिना आराम से मक्खन चलेगी। बट ऐसे कई चीज़ें जो royal enfield क्लेम करती है पर वो एक्चुअल में होती नहीं है। एंड काफ़ी सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को अपने प्रीवियस ओनरशिप वीडियोस में भी शेयर किए हैं एंड इस वाले वीडियो में भी कुछ ऐसा चीज़ आपसे शेयर करूंगा, सो वीडियो को जो एंड तक देखना। यस, जो लोगों का डर था वो सच हुआ है, अपने साथ भी कुछ ऐसा ही सीन हुआ है। सो अभी अपना केस क्या है वो आपसे शेयर करते हैं। सो गाइस, जब ये सीन हुआ तब एक्चुअली मैं नहीं बल्कि मेरे मामा बाइक को राइड कर रहे थे और जैसा कि उन्होंने बोला कि बाइक जो है चलते चलते मतलब बीच रास्ते में रुक गई और जैसे ये हुआ उन्होंने आर एस ए को कॉल किया, आर एस ए आई, उन्होंने चेक किया और उन्होंने ये कहा कि बाइक की जो बैटरी है वो गई है। सो, उस वक्त जो है बाइक स्टार्ट नहीं हो रही थी तो बाइक को समहाउ टो करना पड़ा to the nearest service centre. और सर्विस सेंटर में जाके मामा ने कहा कि ऐसा ऐसा इशू है, बैटरी का इशू है। वेल पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं कि जो अपनी बैटरी है, अपनी बाइक है, सब कुछ जो है वारंटी के अंदर है। अभी भी बाइक को जो है वन एंड हाफ ईयर्स लगभग ऐसा हुआ है। पर जब सर्विस सेंटर वालों को कहा ये बात तो उन्होंने यार अलग ही गोटी दे दिया। तो उन्होंने कहा ये बैटरी का इशू नहीं है, कुछ मतलब और ही कुछ कहा था जो कि मामा के सर से बाउंसर गया। तो अभी तक मुझे नहीं पता कि एग्जैक्टली उन्होंने कहा क्या था। बट उस वक्त जो है बाइक समहाउ स्टार्ट हो गई थी। तो मेरे मामा जो है वैसे ही बाइक को लेके घर आ रहे थे। तो मेरे जो मामा है वो बाइक को लेके आ रहे थे, पर अनफॉर्चुनेटली बाइक जो है रास्ते में फिर से ब्रेकडाउन हो गई एंड बीच रास्ते में बाइक वापस से बंद हो गई। एंड क्योंकि उस वक्त रात हो रहा था, उनको थोड़ी जल्दी थी, तो उन्होंने जो है बाइक को पैदल ही मतलब घर तक लेके आए। सो गाइस, जब मुझे पता चला तो अगले दिन मैंने भी ट्राई किया स्टार्ट करने का। वेल सेल्फ स्टार्ट तो लग नहीं रही थी, तो मैंने पुश स्टार्ट करने का ट्राई किया, लाइक बाइक को डबल स्टैंड में करके फर्स्ट गियर में चक्का खींच के अगर स्टार्ट होती है तो अच्छी बात है, बट हुई नहीं अनफॉर्चुनेटली। तो अल्टीमेटली मैंने ज़्यादा मेहनत नहीं किया और चुपचाप आर एस ए को कॉल कर दिया और आर एस ए जो है कुछ ही देर में चली आई। तो जो आर एस ए से बंदा आया था उसने भी यही कहा कि जो बाइक में बैटरी का इशू है, तो यहाँ पे आपके स्क्रीन के सामने आ रहा होगा कि बाइक को जो है जंप स्टार्ट किया जा रहा है जंप केबल के थ्रू। एंड जंप स्टार्ट क्या होता है पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ। एक बाइक से आप जो है दूसरे बाइक को जो है चार्ज डोनेट करते हो। जो हंक है वो डोनर का काम कर रहा है, उसकी जो बैटरी है वो है डोनर बैटरी। वहाँ से जो है अपनी क्लासिक की जो बैटरी है वो चार्ज हो रही है और उससे जो है अपनी बाइक देख सकते हो स्टार्ट हो गई है। एंड कुछ देर हमने ऐसे ही मतलब जंप स्टार्ट पे रख के छोड़ दिया था, सोचा कि बैटरी तो है थोड़ा चार्ज हो जाएगा तो उसको जो है हम लेके सर्विस सेंटर तक चले जाएंगे। बट अनफॉर्चुनेटली जैसे ही जंप केबल हटा, बाइक ने जो है सारा चार्ज वापस ड्रेन कर दिया, यानी कि एक्चुअली कुछ चार्ज हुई नहीं। सो बाइक जो है वापस स्टार्ट नहीं हो रही थी, तो अनफॉर्चुनेटली इस बार वापस टो करना पड़ा to the nearest service centre. Well fortunately इस बार जो है सर्विस सेंटर वालों ने एक्सेप्ट किया कि जो इशू है ये बैटरी का ही इशू है। सो, उन्होंने जो बैटरी को चार्ज पे दिया है और बोला कि दो दिन का मतलब टाइम लगेगा, मतलब बाइक का जो है थोरो इंस्पेक्शन होगा। एंड बाकी गाइस मैंने बैटरी रिप्लेसमेंट के लिए भी बोला कि अगर बैटरी हो सके तो रिप्लेस कर दीजिए, बट उन्होंने कहा कि जंप केबल से चार्ज करने में और प्रॉपर चार्जिंग में जो है थोड़ा डिफरेंस है। सो, वो लोग पहले प्रॉपर बैटरी को चार्ज करेंगे घंटों तक, देखेंगे अगर इशू जो है वैसा ही रहता है तो फिर बैटरी जो है जाएगी इंस्पेक्शन के लिए और वो जो प्रोसेस है कुछ एक मतलब हफ्ते भर का प्रोसेस है। तो हमने भी बोला यार कोई बात नहीं, लाइक ये सब चीज़ें जो है वारंटी पीरियड के अंदर सॉर्ट आउट हो जाती है तो अच्छी बात है। एंड गाइस इस बार अगर बाइक समहाउ चल गई, समहाउ ठीक होके आ भी गई और वारंटी पीरियड के अंदर अगर मैंने देखा कि ये इशू रिक्रिएट होता है तो भाई मैं तो कुछ नहीं सुनने वाला हूँ, मैं सीधा बैटरी चेंज करवाने वाला हूँ। ये ऑलरेडी ऐसा जो है दो बार हो चुका है। सो let's see अभी क्या होता है। बाकी one thing I must accept, जो आर एस सी की सर्विस है वो काफ़ी बढ़िया थी, मतलब ऑन टाइम थी। And by the way R S C से एक और चीज़ याद है गाइस, आर एस सी वाले बंदे ने एक बात बोला जो कि मुझे काफ़ी शॉकिंग लगा। सो गाइस अपनी जो डार्क नाइट है, यानी कि अपनी जो क्लासिक 350 reborn है, उसकी जो है फिफ्टीन थाउजेंड लगभग किलोमीटर्स कंप्लीट हो चुकी है। एंड उस बंदे ने मुझे कहा कि फिफ्टीन थाउजेंड किलोमीटर के बाद जो है आपको बैटरी रिप्लेस कर देनी चाहिए, जो कि मुझे काफी अजीब सा लगा। मतलब मुझे अपनी कोई बाइक ऐसे याद नहीं आ रही जिसमें मतलब फिफ्टीन थाउजेंड में बैटरी चेंज करना पड़ा। सो ये मुझे थोड़ा अजीब लगा। बट उस बंदे ने कहा कि जो एमारॉन की बैटरी है मतलब कुछ कुछ ऐसी है जो पंद्रह हजार किलोमीटर में ही चार्ज छोड़ देती है। So he suggested me Exide and I think मेरे बाकी सब गाड़ियों में एक्साइड ही लगी हुई है। बाकी अगर आपके बाइक में भी एमारॉन की बैटरी लगी हुई है एंड आपने ऐसा कुछ फेस किया तो मुझे ज़रूर कमेंट में बताओ। तो गाइस अभी फिलहाल के लिए अपडेट ये है कि बाइक जो है अभी तक सर्विस सेंटर में ही है और फिलहाल के लिए it's looking like battery issue. And बाकी ज़्यादा तक मैंने यूट्यूब वगैरह में सर्च किया तो काफ़ी लोगों ने ये प्रॉब्लम फेस किया, उनका जो है बैटरी इशू ही था, मतलब बैटरी ड्रेनेज का प्रॉब्लम। ऑलराइट गाइस, तो अभी आ जाते हैं इसकी रिलायबिलिटी को लेके और इसके किक को लेके जो बातें, मतलब जैसे कि लोग कह रहे हैं किक होने से यहाँ पे मतलब ये प्रॉब्लम हम लोग को फेस नहीं करना पड़ता। Let's see कितना सही है कितना गलत है। सो गाइस इंजन वाइज कभी रिलायबिलिटी में कोई क्वेश्चन मार्क था ही नहीं। मतलब जे सीरीज की जितनी भी इंजन आए, वो मीटियोर हो चाहे वो क्लासिक हो या फिर चाहे वो अपने पैरेलल ट्विन सीरीज के कॉन्टिनेंटल या अभी सुपर मीटियोर, तो इंजन वाइज कभी इनमें कोई मेजर इशू कभी आया ही नहीं था। पर ये जो है ये बैटरी का इशू है एंड बैटरी भी देखो बाइक का ही पार्ट है, तो I know it's unfortunate and royal enfield को जो है इस चीज़ पे ध्यान रखना चाहिए। लाइक बीच रास्ते में चलती गाड़ी में बैटरी ड्रेन हो जाना this is not acceptable Royal Enfield make sure कि वो बैटरी जो है अप टू द मार्क हो, वरना ऐसे ही जो लोगों को प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है बीच रास्ते में। एंड गाइस जहाँ तक बात है किक की तो देखो अगर गाड़ी किक से स्टार्ट हो जाती तो बाइक जब मैंने पुश स्टार्ट की तभी स्टार्ट हो जानी चाहिए थी। पर हमें देखा आपने जंप स्टार्ट करना पड़ा, यानी जंप केबल से इलेक्ट्रिसिटी पास करना पड़ा, तब जाके गाड़ी स्टार्ट हुई है। एंड ये एक बेसिक चीज़ बता देता हूँ गाइस जो फ्यूल इंजेक्टेड जितनी भी कार्स या बाइक्स आती है, वो चलती है ईसीयू पे, वो कार्बोरेटर पे नहीं चलती। और जो ईसीयू है, उसको चाहिए होता है battery voltage minimum battery voltage अगर उसमें नहीं रहेगा तो आपकी बाइक जो है स्टार्ट तक नहीं हो पाएगी। सो, अगर किक होती भी तो भी मतलब कुछ खास नहीं उखाड़ पाती। यानी बाइक जो है कुछ देर स्टार्ट होती, उसके बाद जो है बैटरी आपने देखा कि ड्रेन हो जा रही है, बैटरी जो चार्ज होल्ड नहीं कर पा रही है तो उसके बाद जैसे बैटरी चार्ज छोड़ देती ईसीयू तक डेटा नहीं जाता, सेंसर जो है ठीक से वर्क नहीं कर पाते तो बाइक जो है अपने आप बंद हो जाती है वापस। सो ये जो कॉन्सेप्ट है, ये किक वाला ये टोटली बकवास है। सो ये आप लोग भी दिमाग से निकाल दो। वैसे fuel injection system then ECU वगैरह ये सब कैसे काम करते हैं, ये सब काफ़ी कॉम्प्लेक्स चीज़ है तो इनमें मैं अभी डिटेल में नहीं जाऊँगा। बाकी इतना समझ लो कि जो जितनी भी फ्यूल इंजेक्टेड बाइक आती है, जितनी भी कार्स आती है फ्यूल इंजेक्टेड उनको जो है वर्किंग के लिए बैटरी चाहिए होता है। सो, इसीलिए गाइस जो जितने भी फ्यूल इंजेक्टेड बाइक्स है उनके केस में किक देना is totally pointless and also एक एडिशनल कॉस्ट मतलब ऐड हो जाता है तो वो भी एक चीज़ है। एंड बाकी अपने बाइक का सिर्फ़ बैटरी का ही इशू है या कुछ और भी इशू है वो मैं आपसे आगे आने वाले ब्लॉग्स में शेयर करूँगा। सो चैनल पे बने रहो। एंड बाकी यही था एक छोटा सा अपडेट अपने डार्क नाइट के लिए। And hope for a speedy recovery and बाकी ये ग्रीन स्क्रीन ऐसे ही नहीं लगा है इसका भी कुछ कंटेंट आने वाला है। सो, कुछ अलग टाइप का कंटेंट होगा। सो अभी थोड़ा डिफरेंट तुम्हारा भाई ट्राई करने वाला है तो चैनल पे बने रहो। एंड वीडियो पसंद आ तो लाइक करो चैनल पे नया तो डू सब्सक्राइब बाकी इंस्टा हैंडल नीचे आ रहा होगा फॉलो कर लो। मिलते हैं एक और वीडियो एक और ब्लॉग में, तब तक के लिए ride hard ride safe see you soon take care bye bye.